ये गाइस मैं हुई शौरे सत्यार्थ and you are watching Gaming Generation and मैं God of War के बारे में कोई वडियो बनाना चाहता था and finally मुझे वो टॉपिक याद आ गया जो मैं काफी लंबे टाइम से भोल रहा था यनि कि God of War सीरीज के सारे गीम्स को रैंक करना finally guys मैं ये वडियो ला रहा हूँ मेरे चैनल की most requested वीडियो जहांपर मैं सारे God of War गेम्स को रैंक करूँगा अपने तरीके से मुझे personally कौन सा God of War गेम, किस God of War गेम से बेटर लगता है और हाँ इस लिश्ट का मतलब ये नहीं है कि जो God of War गेम्स सबसे नीचे आया है वो God of War गेम ही खराब है बढ़ हाँ जो God of War गेम इस लिश्ट में उपर आया है वो नीचे वाले से बेटर है मेरे हिसाब से और इसलिए मुझे आप लोगों का उपिनियन चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में जहां आपने मुझे बताइएगा कि आपकी God of War गेम की रैंकिंग क्या होगी सारे नहीं बढ़ हाँ आपने जितने भी God of War के गेम्स खेले हैं या जितना उसके बारे में सुना है आपके सबसे कौन सा God of War सबसे नीच आएगा और कौन सबसे उपर बट गाइस इस वीडियो में हम सिर्फ इतना नहीं करेंगे इस वीडियो को थोड़ा सा और तीका और स्पाइसी बनाने के लिए इस वीडियो के एंड में मैंने एक कैटिगरी बनाई है Skip, Can't Skip and Must Play का बतलब कि ये तीन कैटिगरीज में मैं सारे God of War गेम्स को प्लेस करूँगा और ये बताओं कि स्टोरी वाइज आप कौन सा God of War गेम्स स्किप कर सकते हो और कौन सा आपको नहीं करना चाहिए तो अब without wasting any more time let's begin this video बट इससे पहले कि हम ranking start करें बहुत सारे लोगों को God of War के chronological order में confusion है तो इसलिए confusion मिटाने के लिए मैं सारे God of War गेम्स को chronological order में place करता हूँ सबसे पहले आएगा God of War Ascension, then Chains of Olympus, then आएगा God of War, then God of War Ghost of Sparta, उसके बाद God of War Betrayal, God of War 2, 3, उसके बाद 2018 and finally आएगा God of War Ragnarok इस लिश्ट के सबसे नीचे जो God of War गेम आएगा वो है no doubt God of War Betrayal इसकी कहानी God of War Ghost of Sparta के बात किया है and God of War 2 के पहले किया है आप guys, बिना किसी doubt के जब आप ये गेम खेल होगे तो आपको ये बात realize हो जाएगा कि इसकी story filler है definitely इसको आप कितनी बाहर भी miss करो, आपको बिलकुल regret नहीं होगा बढ़ा, ये mobile का one of the most amazing game था जो आप खेल सकते थे या खेल सकते हो, क्योंकि इसमें आज भी आपको बहुत मजाएगा वो ही brutal scenes, वो ही brutal combat, वो ही amazing storyline जो आपको mobile में कहीं और देखने को नहीं मिलेगी बढ़ा इस game की problem वो ही थी, कि इस game को end करते करते, आपको इतना ज़ादा burn out हो जाएगा कि आप सौचोगे कि भाई, अब मुझे खाली story में interest है, और किसी चीज में नहीं and that's why, ये इस list के सबसे नीचे है, बढ़ा इसका मिलाब ये नहीं है कि God of War betrayal ये खराब game था बहुत सारे लोग की, in fact मेरी भी God of War betrayal के साथ बहुत important memories जोड़े हुई है बट उतिनी खास नहीं, जितनी खास उपर आने वाले games में है, इसके बाद आता है Chains of Olympus God of War Chains of Olympus, story के हिसाब से दूसरा game था, यानि God of War 1 के पहले की story इस game को Ghost of Sparta के बाद बहुत underrated माना जाता है, लोग क्योंकि बहुत सरे लोगों ने God of War 1 खेला, 2 खेला, 3 खेला and 2018 खेलना श्टार्ट कर दिया बट लोग God of War Chains of Olympus को miss कर देते हैं, लेकिन गाईज इसके story God of War के ये one of the best stories में से एक है बिना किसी doubt के क्योंकि ये Kratos के बहुत important story आर्क को cover करती है, आप Kratos को किस चीज से याद करते हो, उसके गुससे से, है ना, मतलब कि वो Gods पे गुससा रहता है, उसको सबको बस मारना है, बट गाईज एक्चली में इस game ने कुछ अलग किया था, इसमें Kratos परिशान है, वो Gods अपना कर्द से चाहता है, वो किसी को मारना नहीं चाहता है, वो अपने आप से परिशान है, and that's why इस story में बहुत खास-खास चीज़े होती है, अगर कलती से आपने God War Chains of Numbers को miss किया है, तो please जाके खेलिए, बट अगर आप जाना चाहता है कि ये इस list में इतना नीची क्यों आया है, उसका बात आता है, मेरा one of the most favorite God War game, यानि कि God War Ascension, अब जासा कि मैंने का है, God War Ascension मेरा one of the most favorite game है, क्योंकि ये ऐसा पहला गेम था, जिसने मुझे realize कराया कि generation gap क्या होता है, मेरा मतलब ये है कि God War Ascension इतना ज्यादा stunning game था, इतना ज्यादा brutal and heavy game था, कि जब मैंने इस game को पहली ब जासाब, ये है God War Game, मतलब God War Ascension हर टाइप से best था, इसका combat, इसका camera angle अला system, जो कि बहुत सारे लोग को पसंद नहीं आता है, क्योंकि उनको नहीं पसंद है, कि game उनके camera के साथ अपने आपी छेड़ छाड़ करे, बट मेरे इसाफ से ये बहुत ही अच्छी चीज थी, क्यो आपको बता नहीं सकता है, इसके उपर आता है God of War 1, अब guys finally इस वीडियो का वो point आ चुका है, जब लोग अपने opinions comment section में share करना पसंद करेंगे गालियों के साथ, बट guys मैं आपको पता दो कि ये मेरा personal opinion है, and guys मैं कभी ये नहीं कह रहा हूँ कि God of War 1 खराब है, God of War 1 बहुत अ हाइब से start and end किया था, लेकिन again इस game का artwork उस level का नहीं है, जो आने वाले games में है, actual में इस game को और उपर आना चाहिए था, क्योंकि God of War के starting तो इसी से तो हुई थी, लेकिन of course क्योंकि ये God of War का पहला game है, लोग इस game को बहुत ज़्यादा over hype भी करते हैं, of course इस game में बहुत memorable जगहें थी, जैसे Pandora Temple, या फिर वो desert जो कोई नहीं भूल सकता, जहाँ पर आपको तीन गाना गाने वाली लड़ियों को ढूनना था, वाओ, बहुत अनंग था, बड़का इस God of War 1 के बाद इस list में था God of War Ghost of Sparta, इस list का most underrated game, अब गोश्ट of Sparta basically ऐसा पहला game था, जिसने God of War के artwork को next level पे ले गया, अब यहाँ पर आप realize करोगे कि artwork होता क्या है, God of War Ghost of Sparta में ऐसी ऐसी locations थी, ऐसे ऐसे looks थे, जो ऐसा लगता था इस game के है ही नहीं, for example, Eldian Ring, 2022 का best game, which is live example है कि अगर आप Eldian Ring के किसी भी location पे जाओ, आप screenshot लेकर उसको अपने वालपेपर में लगा सकते ह God of War, Ghost of Sparta उन्हीं games में से एक था, उनका इस God of War, Ghost of Sparta actually में बहुत special है, क्योंकि ये उन God of War games में से एक था, जो actually में 18 plus है, जरा आप मेरी बात को समझ नहीं कोशिच कीजिएगा, God of War Ragnarok, of course, उसमें भी काफी brutality है, but God of War Ragnarok and God of War 2018 ट्रॉमा नहीं देता, मैं आपको बता सकत हूं कि God of War, Ghost of Sparta सिर्फ visually brutal नहीं है, बलकि वो actually mentally brutal game है, इस game हो खेलने के बाद आपको इस game के सपने आ सकते हैं, in fact, Ghost of Sparta में ऐसे ऐसे scenes हैं जिनको मैं इस वीडियो में दिखा भी नहीं सकता, नहीं तो मुझे guideline strike लग जाएगी, और हाँ हम लोग ये कह सकता है कि Ghost of Sparta इस Finally, God of War 2018, अब गाइस फिर से लोग यहां पर बोलेंगे कि भाई तू यह क्या बगवास कर रहा है, फूर्थ नंबर पे God of War 2018, फॉर्स पे क्यों नहीं, well, मैं आपको explain करता हूँ, God of War 2018 लिट्रली में एक generation gap था, इस game को देखता हैं को ये कह सकता था, कि 2018 में ऐसा game कैसे आ सकत है, बड़ गाइस, मैं आपको इस बात रियलाइस कराना चाहता हूँ, कि God of War 3 भी 2010 का game था, ये graphics आपको 2010 में देखने को मिली थी, जरा आप इस बात को सोच के देखिए, God of War 3 के बारे हम थोड़ी दिर बात बात करेंगे, God of War 2018 लिट्रली में बेस्ट गेम था, बेस्ट गेम 2018 का थो बेस्ट गेम था, या कहा है, इस पूरे डेकेट का वन आफ दी बेस्ट गेम था, हाँ, मुझे पता है, मैं बहुत बार बेस्ट गेम कह रहा हूँ, but God of War 2018 लिट्रली में वन आफ दी पेस्ट गेम था, ओ, मुझे चुप हो जाना चाहिए न, आपको इस मुझे ये reasons देनी के जरूत नहीं है, कि God of War 2018 इतना खास क्यों था, इस गेम में वो हर चीज था, जो एक गेमर को चाहिए, अच्छा combat, अच्छी story, अच्छा character, अच्छे side characters, अच्छे villains, अच्छा music and पता नहीं क्या-क्या, God of War 2018 के पारे में मैं जितना बात करूंगा, उतना कम पर्फेक्ट सीक्वल, God of War Ragnarok, पता है, शाद आपने ये बात रिलाइस कियोगी, कि अगर कोई गेम या मूवी या सीरीज, फेमस हो जाती है, तो लोग उसके अगले पार्ट से जाथा expectation रखते हैं, और भला ही उसका अगला पार्ट बिल्कुल पिल डिसपॉंटिंग नही करती है, मतलब God of Ragnarok से लोगों ने कितने साल तक कितनी जादा उमीद लगा ली थी, कितनी सारी theories, कितने सारे assumptions, और God of Ragnarok उन सारे सपनों पे खड़ा उतरा, लोगों को एक perfect sequel दिया गया, एक perfect story, perfect character development, perfect arc, Kratos की perfect ending, हर चीज इस गेम में perfect था, बट गाइस इस गेम का combat अच् characters अच्छे थे, story अच्छी थी, graphics next level थी, अब इस गेम में इतने सारे चीज़ अच्छे थे और इन सारे चीज़ों के पीछे लोग बहुत सारे चीज़ों को ignore कर देते हैं, जैसे इस game का artwork, जो इस पूरे series में best है, yes guys मैंने ये कह दिया, God of Ragnarok में ऐसे ऐसे scenes, ऐसे ऐसे visuals हैं जिसका कोई comparison ही नहीं है, and that's why मैं combat story इन सब के बारे में बात करके time waste नहीं करूंगा, वो अच्छे थे, बहुत अच्छे थे, hype भी अच्छी थी, Thor, Odin, वेगरा वेगरा, बड़ ये game खास इसलिए हो जाता है, तोकि इस game ने actual में Kratos को एक best ending दी थी, मुझे comment section बता है, आप fps में चल रहा था, लेकिन guys उस चीज़ का भी अलग मजा था, वो scenes, वो story, वो bosses, ये सारी चीज़े मेरे लिए इतनी नहीं थी, कि मैं सोच रहा था, यार ये game कितना grand होने वाला है, अब guys मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, किसी-किसी game को starting में judge नहीं करना चाहिए, आ जो कि God of War 2 एक ऐसा game था, जिसकी loading screens हैं, आपको पता चल सकता है, कि ये game कितना ज्यादा badass होने वाला है, और ये game आपको बिल्कुल disappointed नहीं करेगी, God of War 2 उन games में से एक था, आप guys याद है, मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको ये कहा था, कि God of War Ragnarok एक perfect sequel है God of War 2018 का, मैंने 2010 में आपको ऐसी graphics मिली थी, जिसको देख कि आप ये बता सकते थे कि ये game आज से कितना ज्यादा आगे का game है, इस game में खेलते हैं ये बात पता चलिया था, कि God of War का future कितना ज्यादा bright है, ये game एक next level का game था, ना कि सिर्फ graphics में, soundtracks में, characters में, bosses में, मैं क्या बता हूँ, इस game में, आपको सबसे ज़्यादा बहतेरीन combat, सबसे ज़्यादा बहतेरीन bosses देखने को मिले थे, पोसाइडन, हीलियोज, हर्मीज, zeus, और पता नहीं क्या-क्या, आपने बाकि सारे games में, demigods को मारा होगा, इस game में आपने pure gods को मारा, वो भी एक नहीं, बलकि multiple gods को, इस game के intro scene म यह आपको kratos का anger feel हो सकता था, अगर आपने आज तक God of War 3 नहीं खेला है, तो इस game को सिर्फ 5 minute दीजिए, सिर्फ 5 minute, और यह आपका pure experience चेंज कर देगा, that's why यह number 1 पे है, और मुझे इस बारे में नीचे comment section में, आप सब सब जानना है, कि आप सब क्या सोंसते हो, आप and आपक ranking क्या है, प्लीज मुझे नीचे comment section बताएगा, बिना गालियों के साथ, प्लीज, जैसे कि मैंने promise किया था, मैं अब सारे God of War games को 3 categories में rank करूँगा, story-wise, कि आपको क्या skip कर देना चाहिए, और क्या आपको खेलना ही पड़ेगा, सबसे पहली category है, skip, यानकि ऐसे God of War games, जिनक इसमें definitely आएगा God of War गोष्ट और स्पाटा, जिसको मैं recommend नहीं करूँगा, skip करो, बट आप skip कर सकते हो, और हाँ, इस category में खाली एक ही game था, जो must play God of War games के category है, उसमें definitely आएगा God of War 1, God of War 2, 3, 2018, and finally Ragnarok, विल गाइस, आज की वीडियो थोड़ी से लंबी हो गई, क्योंकि यह topic यहाँ साता है, बट गाइस, जैसे कि मैंने का मुझे नहीं जिए comment section बताएगा, और इस वीडियो को एक like जिरूर कीजेगा, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में बहुत मैनात लगी है, और मैं आपको मिलता हूँ किसी next वीडियो में, तब वे के लिए God luck.